। तो इस टाइम पे हिंदुस्तान जिंक रिजर्ट्स आ चुके हैं तो चलिए डिसकस करते हैं कि हिंदुस्तान जिंक के रिजर्ट्स कैसे रहे तो इंडोस्तान जिन्ग के रिजल्ट्स का आकड़ा जो प्रॉफिट निकल के आया है तो अनुमान से 11.4 परसेंट की घिरावट देखने को मिली है अनुमान से और अगर मैं अनुमान से कंपेर करूँ तो एक्सपेक्टेशन से और रिवेन्यू का एक्सपेक्टेट था कि 5606 करोड का रिवेन्यू का आखड़ आ सकता है रिवेन्यू लेकिन वो निकल के आया 6360 करोड का तो यह आखड़ा भी निराज जिनका है जिसमें अनुमान से 2% की गिरावट देखने को मिलिया है और EBITDA का अनुमान लगा जा रहता कि 3561 करोड पर आ सकता है और जो निकल के आया 345 करोड का तो इसमें भी 4.4% की गिरावट देखने को मिलिया है अनुमान से और और मार्जिन की बात करूँ मार्जिन का अनुमान था कि 54.7% पर आ सकता है मार्जिन जो निकल के आया 53.4% पर ये भी अनुमान से एक सोती स्पेसिस पॉइंट्स के गिरावट देखने को मिल रही है अनुमान से अगर मैं मगः एक हिंदुस्तान जिनके रिजर्ट्स की बात करूँ तो एक निराजजनक रिजर्ट्स ही रहे अनुमान से काम आये बाजार को पसंद नहीं आने चीए रिजर्ट्स और अपक पिछले साल से compare करें किस तरीके के रहे क्या-क्या कितना बड़ा तो अगर मैं बताऊं profit में जो पिछले साल 1360 करोड का था उस वो 1983 करोड पर निकल के आया तो early on early basis 45.9% की बड़त देखने को मिलिये profit में और revenue जो 3898 करोड का था वो आया 63.6% का जम्प देखने को मिला और EBITDA में अगर EBITDA की बात की जाये तो 40.8540 1485 करोड था लास्ट इयर और इस साल आया 145 करोड का तो 120 129% का जम्प देखने को मिला और margin 38% पे थे लास्ट इयर और इस साल निकल के आया है 53.4% के तो early on early basis में काफी अच्छा अगर पिछले साल से compare करा जाये तो काफी चम्प अच्छा देखने को मिला है growth percentage wise बहुत changes देखने को मिले हैं लेकिन बाजार जो अनुमाल लागी था रहा था उस से तो कमी आया है results तो बाजार अपको से react करेगा इस पे तो बाजार को शायद ये पसंद ना है results और और overall देखा जाये तो वैसे results कराब नहीं है वैसे अच्छे results है तो चलिए मिलते है next video